यह मंदिर भगवान शिव शंकर जी का मंदिर है। ये भारत के उत्तराखंड राज्य के केदारनाथ में मंदाकिनी नदी के पास गढ़वाल हिमालयी सीमा पर स्थित है। ये भगवान शिव की बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक हैं। मौसम अच्छा नहीं होने के कारण मंदिर केवल अप्रैल के अंत से नवंबर के बीच तक खुलता है। इस अवधि में भगवान शिव के दर्शन करने के लिए दूर दराज के लोग यहाँ आते हैं। इस मंदिर के पास में बहने वाली मंदाकिनी नदी एवं बर्फ की चादर ओढ़े हुए पहाड़ों के रूप में यहाँ का दृश्य बहुत ही शानदार है। केदारनाथ के इस शांत वातावरण एवं अद्भुत दृश्य को देखकर लोग इसकी ओर आकर्षित हो जाते हैं, मानो किसी ने उन्हें मंत्रमुग्ध कर दिया हो। सर्दियों के दौरान केदारनाथ मंदिर से देवताओं को उखीमठ लाया जाता है और वहां छह महीने तक पूजा की जाती है। केदारनाथ मंदिर में भगवान शिव की पूजा केदारखंड के भगवान के रूप में की जाती है। यह एक ऐतिहासिक नाम है जो कि सदियों से चला आ रहा है। केदारनाथ का सबसे प्रसिद्ध इतिहास हमें पांडवों के समय ले जाता है। ऐसा माना जाता है कि महाभारत के पांडवों ने भगवान शिव के इस मंदिर की नींव रखकर उसका निर्माण किया था, किंतु ये बहुत पुराना हो जाने के कारण ध्वस्त हो गया। फिर उसी पवित्र स्थान पर आठवीं शताब्दी में आदि गुरु शंकराचार्य जी ने मंदिर का दोबारा निर्माण किया, जिसे वर्तमान में केदारनाथ के पवित्र मंदिर के रूप में जाना जाता है। एक बार पांडव कुरुक्षेत्र के प्रसिद्ध युद्ध में अपने भाइयों कौरवों की हत्या करने के बाद भगवान कृष्ण की सलाह पर भगवान शिव से माफी मांगने के लिए गए थे। भगवान शिव उन्हें माफ नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपना रूप परिवर्तित कर बैल नंदी का रूप धारण कर लिया और पहाड़ों में छिपे हुए मवेशियों के बीच खुद छिप गए। लेकिन पांडवों में से एक भीम ने भगवान शिव को पहचान लिया। तब वे उनके सामने से गायब होने की कोशिश करने लगे, किंतु भीम ने उनकी पूंछ पकड़ ली और उन्हें पांडवों को माफ करने के लिए मजबूर होना पड़ा। जहां से वे गायब हुए उसे गुप्तकाशी कहा जाता है। गुप्तकाशी से गायब होकर भगवान शिव पांच अलग अलग रूपों में प्रकट हुए थे, जैसे केदारनाथ में उनके कूल्हे, रुद्रनाथ में चेहरा, तुंगनाथ में हाथ, मध्यमहेश्वर में नाभि और पेट एवं कल्पेश्वर में उनकी जटा आदि। इन पांचों स्थानों को पंच केदार के नाम से जाना जाता है। केदारनाथ के बारे में एक और कहानी नार नारायण जी से संबंधित भी है, जो कि पार्थिव की पूजा एवं तपस्या करने के लिए बद्रिका गांव गए और वहां भगवान शिव उनके सामने प्रकट हुए। नार नारायण जी ने शिव जी से मानवता के कल्याण के लिए उन्हें मूल रूप में वहां रहने के लिए कहा था। उनकी इच्छा पूरी करते हुए भगवान शिव उस स्थान पर रहने के लिए सहमत हो गए, जो कि अब केदार के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार उन्हें केदारेश्वर के नाम से भी जाना जाता है। कुछ लोग केदारनाथ मंदिर के इतिहास को आदि गुरु शंकराचार्य जी की मृत्यु से भी जोड़ते हैं। कहा जाता है कि उनकी मृत्यु इसी स्थान पर हुई थी। इस तरह से इस मंदिर से कई सारे इतिहास।